हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेड का बहुत ही चटपटा और बहुत ही जल्दी से बनने वाला बिल्कुल हेल्दी तरीके से। चलिए फटाफट से इस recipe को मैं यहाँ पे शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने तीन पीस स्लाइस के मैंने ब्रेड ले लिए है, ठीक है। अब हमें करना क्या है कि एक मिक्सर का जार लेना है और इन तीनों ब्रेड को इसमें हम डाल करके अच्छा सा इसका हम पाउडर बना लेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पर पाउडर बनाना है, इसमें पानी वगैरह कुछ ऐड नहीं करना है, सिर्फ पाउडर ही बनाना है, ठीक है। जिस तरीके से हम ब्रेड क्रम्स बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से। अब चलते हैं दूसरे स्टेप पे। हमने करना क्या है कि दो पीस आलू को, बड़ी साइज़ की आलू थी तो मैंने इसे कट करके मैंने इसे बॉयल कर लिया है और मैं यहाँ पर फॉक का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें ना तो यहाँ पर ग्रेटर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही आसानी से ये मैश हो जाती है। तो इसी तरीके से हमें ना इसके मैश कर लेने हैं, बहुत अच्छे से मैश करना है। इसके छोटे छोटे कण्स जो होते हैं वो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, अच्छे से आपको इसे मैश कर लेना है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पर हम थोड़े बहुत वेजेस का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया एक मीडियम साइज़ का प्याज था जिसे मैंने बिल्कुल बारीक चॉप करके डाला है, और एक हमारे पास गाजर थी, ये भी मीडियम साइज़ की थी, उसे भी मैंने बारीक कट करके डाला है। थोड़ा सा हमारे पास शिमला मिर्च भी थी तो वो भी मैंने यूज़ कर लिया है, क्योंकि वेजेस जो है ना आपके पास जो भी हो अवेलेबल वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर मटर यानी कि फ्रोज़न मटर हो या फ्रेश मटर हो वो भी आप डाल सकते हैं, बीन्स हो तो वो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक डाल दीजिए, मिर्च पाउडर डाला मैंने और यहाँ पर डाल दिया मैंने धनिया पाउडर, थोड़ा सा डाला मैंने काली मिर्च का पाउडर, और इसके साथ ही में जाएगा आप भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डाल दीजिए और ऑरिगेनो डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। <clears throat> तो एक चम्मच ना मैं यहाँ पर ऑरिगेनो का यूज़ कर रही हूँ। ऑरिगेनो से ना बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। कोई भी ऐसी recipe हो ना आप इसे डाल करके देखिएगा, बहुत ही अच्छा सा टैंकी सा फ्लेवर आ जाता है। तो वन फोर टी स्पून मैंने गरम मसाला पाउडर भी डाल दिया है और वन फोर टी स्पून चाट मसाला। अब ये जो है टेस्टी और फ्लेवरफुल बन करके बिल्कुल रेडी होगा। अब क्या करेंगे, इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हमें करना क्या है कि ये जो हमने ब्रेड जो मैंने क्रम्स इसके बनाए थे ना, अब इसमें हम डाल देंगे। आप अगर ग्राइंड करके नहीं डालना चाहते हैं, इसी तरीके से रफली हाथों से क्रश करके भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो लेकिन ये ब्रेड हमारी बिल्कुल ताज़ी थी तो इसलिए मैंने इसे, सॉफ्ट थी ब्रेड तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया। आपकी अगर एक दिन या दो दिन वाली पुरानी ब्रेड हो तो वो आप बिल्कुल आसानी से हाथ से क्रश करके डाल सकते हैं। अब क्या करना है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो वेजेस जो है आप अपने हिसाब से, मैंने बताया कि आप दे सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप यूज़ करिए, जो नहीं है आप स्किप कर सकते हैं। अब इसे हम क्या करेंगे, इसे हम बाइंडिंग करेंगे और इसे अच्छा सा और भी क्रिस्पी बनाएंगे। तो यहाँ पर दो चम्मच मैं कॉर्नफ्लोर का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप क्या करेंगे, चावल का आटा भी डाल सकते हैं। अगर चावल का आटा भी नहीं है तो आप क्या करें, तो आप यहाँ पर रवा यानी कि सूजी का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो आपके पास से पोहा हो तो होगा ही, तो पोहा को क्या करें ना, दो या तीन चम्मच डाल करके इसे ग्राइंड कर लें।
और इसमें अच्छे से मिक्स कर लें। इससे जो आपके नाश्ते बनेंगे ना, बहुत ही क्रिस्पी और करारी भी बनेगी और टेस्टी भी बिल्कुल बढ़ बढ़ जाएगा। तो मैंने इन सारी चीज़ों को आपको बताया है कि आपके पास क्या है क्या नहीं है, तो आप इस इस नाश्ते को ना बिल्कुल आसानी से बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप छोटे-छोटे पेड़े बना लीजिएगा, यानी कि आपको ना टिक्की का शेप देना है। अगर आपको इसे सिलेंडर शेप में देना है तो वो भी आप दे सकते हैं। तो यानी कि इसका शेप जो है ना आप अपने हिसाब से इसे रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्या किया कि सभी को इस तरीके से मैंने टिक्की का शेप दिया है, क्योंकि ये फ्राई करने में भी बिल्कुल आसानी है और बनाने में भी बिल्कुल आसानी होती है। तो इस तरीके से मैंने ना सभी पीसेस को इस तरीके से तैयार कर लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे, गैस की तरफ। यहाँ मैंने गैस पे ऑयल रख दिया है गरम करने के लिए और यहाँ पर इस तरीके से आपको डिप करते हुए चले जाना है। तो जितनी से स्पेस हो ना उतनी ही आप इस कढ़ाई में आपको डालना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, मीडियम टू लो पर ही इसे आप अच्छे से फ्राई कीजिएगा, नहीं तो क्या होगा कि ऊपर की सरफेस जो होती है ना बिल्कुल अच्छे से ब्राउन हो जाएगी और अंदर जो है ना क्रिस्पी और करारी नहीं लगेगी। तो ये सब छोटी-छोटी टिप्स हैं फ्रेंड्स, तो मैं आपको साथ ही साथ में देती जाती हूँ ताकि आपको कोई भी परेशानी ना हो बनाने में। और जब ये एक साइड से हो जाएगा ना तो इसे आपको टर्न कर लेना है। आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं बिल्कुल बिंदास, क्योंकि ये ना बिल्कुल टूटती नहीं है, क्योंकि मैंने इतनी सब्स्टिट्यूट आपको सारी चीज़ें मैं बताई हूँ कि आप इसमें क्या-क्या डाल सकते हैं, क्या-क्या नहीं डाल सकते हैं। इससे जो बाइंडिंग होगी ना बहुत ही अच्छी बनेगी, बिल्कुल नहीं बिखरेगी। आप बिल्कुल बेफिक्र होकर के इसे आपको फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए कितना टेम्पटिंग सा नाश्ता बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो हर चीज़ तो घर में अवेलेबल होती है, आलू भी होती है, पोहे भी होते हैं और हर एक चीज़ यानी कि <clears throat> जो भी आपके पास सब्ज़ी ना हो तो उसे आप हटा दें, सिर्फ प्याज डाल करके भी इस नाश्ते को बिल्कुल आप बना सकते हैं। तो सभी पीसेस को इसी तरीके से आपको फ्राई कर लेना है। तो I hope कि आज की recipe पसंद आई होगी फ्रेंड्स। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए और इस recipe को ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों में, अपने फैमिली में, क्योंकि इस नाश्ते को ना बनाना बहुत आसान है और खाने में बिल्कुल टेस्टी और यमी लगती है। तो इसे आप टोमेटो केचप हो या ग्रीन चटनी हो या तो फिर इसी तरीके से आप इसे इंजॉय कर सकती हैं। बहुत ही इसकी ऊपर की लेयर ना क्रिस्पी बनती है और अंदर की बिल्कुल चटपटी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई recipe.